गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पानी के प्रदूषण के बारे में सीखेंगे। एक पल के लिए कल्पना कीजिए बिना पानी के जीना। नामुमकिन। हाँ, सारी जीव कोटि के लिए पानी जरूरी है। हम पानी के बिना नहीं जी सकते। चलो हम पानी के अनेक उपयोग देखेंगे। पानी पीने के लिए और अन्य घरेलू कार्य जैसे धोने के लिए, सफाई के लिए, पकाने के लिए, स्नान के लिए उपयोग होता है, है ना? घर के अलावा पानी की जरूरत कहाँ होती है? फैक्ट्रियों में सामग्री धोने के लिए, साफ करने के लिए और विशाल यंत्रों में ठंडा करने के लिए पानी की जरूरत होती है। खेती में स्वस्थ फसल के लिए भी पानी की जरूरत है। पानी को नदी, झील से धरती पर लाने जहां फसल उगती है, इस प्रक्रिया को सिंचाई कहते हैं। आजकल हर जगह निर्माण कार्य आप देखते रहते हैं। इस निर्माण कार्य के लिए भी पानी बहुत जरूरी है। ईंट सीमेंट को जोड़ने के लिए पानी की जरूरत होती है। हमें नदियों से, झीलों यानी लेक्स, ट्यूबवेलों आदि से पानी मिलता है। क्या आपको हमेशा हर जगह स्वच्छ पानी मिलता है? नहीं। तो यह जल प्रदूषण क्या है? व्यर्थ और हानिकारक पदार्थ की मिलावट होने से जल प्रदूषण होता है। प्रदूषित पानी किसी काम का नहीं है। अब जल प्रदूषण के कारण देखेंगे। स्नानागार यानी बाथरूम और शौचालयों यानी टॉयलेट से निकला गंदा पानी नाली यानी ड्रेनेज में मिल जाता है। इसे सीवेज कहते हैं। यदि नाली को साफ नहीं किया गया तो बहुत रोग फैल सकते हैं। अगर ये गंदा पानी पानी के मूल स्रोत जैसे नदी में मिल जाता है तो जल प्रदूषित होता है। इसीलिए सीवेज नदी या झील के पानी में न मिले, इस पर ध्यान रखना चाहिए। कुछ फैक्ट्रियों के व्यर्थ पदार्थ हानिकारक रसायन यानी केमिकल्स पानी में मिलने से जल प्रदूषित होता है। कभी-कभी होटलों और घरों का कचरा यानी गार्बेज खुली नाली में फेंकने के कारण भी नदी में पहुंच जाता है। खेती में प्रयोगित कीटनाशक यानी पेस्टिसाइड्स रसायन भी वर्षा होने पर नदी में बहकर पानी प्रदूषित करता है। जल प्रदूषण के परिणाम यानी इफेक्ट्स क्या हैं? जल प्रदूषण का असर जलचरों पर होता है। हर साल अनेक मछलियों और जल जंतु जल प्रदूषण के कारण मर जाते हैं।
प्रदूषित पानी में उगने वाले पेड़ पौधों में हानिकारक पदार्थ होते हैं, जिसे खाने से जानवर और मनुष्य पर बुरा असर होता है। जैसे क्या प्रदूषित पानी में उगने वाला टमाटर यानी टोमेटो और अच्छे पानी में उगने वाले टमाटर दोनों के स्वाद क्या एक ही होते हैं? नहीं। हमें प्रदूषित पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इसमें हानिकारक सूक्ष्म जीव यानी बैक्टीरिया होते हैं, जिससे बीमारी होती है। इसलिए नदी, झील आदि के पानी को घरों में भेजने से पहले जांच करके शुद्ध किया जाता है। घरों में नल से पानी कैसे आता है, जानते हो? नदी या झील या वर्षा का पानी रिजर्वॉयर में जमा किया जाता है। यह पानी छान कर मिलावट यानी इम्प्योरिटीज निकाली जाती है। तब सूक्ष्म जीव यानी बैक्टीरिया मारने के लिए क्लोरीन मिलाई जाती है। तभी पानी पीने के लिए सुरक्षित होता है। फिर यह पानी धरती के नीचे से लगी हुई यानी अंडरग्राउंड ट्यूबों से घरों तक पहुंचता है। पानी शुद्धता करने के बाद सुरक्षित होता है। धरती पर ताज़ा पानी सीमित यानी लिमिटेड है। हमें कूड़ा, कचरा, रबिश या गार्बेज पानी के मूल स्रोत जैसे नदी में नहीं फेंकना चाहिए। प्यासे के लिए एक थैली स्वर्ण से एक बूंद पानी ज्यादा अमूल्य होता है। पानी बेशकीमती है और हमें हर एक बूंद को सुरक्षित रखना चाहिए।